ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूं शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9। सो, समय हो गया है आपके favourite prime time show money central का। मेरे साथ स्टूडियो में खबरों के विश्लेषण के लिए Money9 के एडिटर anshuman tiwari जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। और अंशुमान जी के साथ खबरों पर चर्चा शुरू हो उससे पहले आपको बताते हैं आज दिन की सबसे बड़ी खबर कौन सी है। आज दिन की सबसे बड़ी खबर है दरअसल भारत के बैंकों से जुड़ी। भारत के बैंक चिंता में डूबे हैं, डरे हुए हैं। क्या वजह है, क्या चिंता है, ये जानेंगे। लेकिन कुछ और खबरें भी हैं जो आज money central का हिस्सा है, उनके लिए आप देखिए ये ऑन द शो. शुरुआत करेंगे एक स्मार्टफोन की खबर के साथ। क्यों महंगे हुए स्मार्टफोन, क्या बता रहे हैं GST संग्रह के आंकड़े, किन खर्चों से बिगड़ा सरकार का बजट। सरकार ने अतिरिक्त पैसा मांगा है, संसद से मंजूरी मिली है। क्यों बिगड़ा सरकार का बजट? सड़कें बनेंगी तो सड़कें बेचनी पड़ेंगी। कमोडिटी बाजार में बड़ी तेजी के संकेत और क्यों चिंता में डूबे भारत के बैंक। ये तमाम खबरें आज money central में डिस्कस होंगी। पहली खबर स्मार्टफोन बाजार से। भारत में स्मार्टफोन का एवरेज सेलिंग प्राइस यानी कि औसत बाजार मूल्य 2022 में बढ़कर 224 डॉलर हो गया है। 224 डॉलर का मतलब करीब साढ़े अट्ठारह हजार रुपए का एक औसत फोन बाजार में बिक रहा है। ये अब तक का रिकॉर्ड भाव है और 2021 के मुकाबले 18% ज्यादा है। इस वृद्धि की मुख्य वजह दो हैं। पहला कि एप्पल और सैमसंग इनकी बिक्री बढ़ी और इनके स्मार्टफोन जो है आमतौर पर महंगे होते हैं, तो एक तो ये वजह है और दूसरा रुपए के मुकाबले डॉलर में आई तेजी इसका असर है। सर, और कोई वजह भी है स्मार्टफोन बाजार में ये तेजी की?
स्मार्टफोन बाजार में पिछले एक साल से कीमतों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है और हमने ये देखा है कि पिछले साल भारत में एवरेज स्मार्टफोन की प्राइस पंद्रह हज़ार रुपये का आंकड़ा पार कर गई थी और अभी अट्ठारह हज़ार रुपये के के आसपास पहुंच गई है। क्योंकि भारतीय बाजार में दो प्रमुख कंपनियां स्मार्टफोन के प्राइसेस को को बढ़ाती हैं या या लीड करती हैं, उन दोनों कंपनियों ने कच्चे माल की लागत बढ़ने के कारण भारत में स्मार्टफोन की कीमत बढ़ाई है। और यहाँ हमें एक अंतर्विरोध दिखता है शुभम। भारत में स्मार्टफोन में बड़ा निवेश हुआ है, भारत में असेंबलिंग बड़े पैमाने पर हो रही है, भारत ने निर्यात करना शुरू किया है, पर एक अजीब सी असंगति है कि जिस जिस समय से भारत में स्मार्टफोन में निवेश बढ़ना शुरू हुआ है, भारत में कीमतें भी बढ़ना शुरू हो गई हैं।
शुरू
और ये भारत के डिजिटल इंडिया के लिए या लोगों को डिजिटल पेनिट्रेशन के लिए और लोगों को इंटरनेट से जोड़ने में सबसे बड़ी बाधा है। जो सस्ते स्मार्टफोन इससे नीचे चीन की कंपनियां भारत में बेचती हैं, जिनका भारतीय बाजार में बड़ा हिस्सा है, उन्होंने भी अब धीमे धीमे प्रीमियम स्मार्टफोन के मॉड के मॉडल्स की तरफ जाना शुरू कर दिया है। ये बड़ा ब्लॉकर है, ये सबसे बड़ा ब्लॉकर है। और हाल में टीआरआई ने भी इस संदर्भ में, में कुछ अलग अलग मंचों पर पर संकेत दिया था कि अगर भारत में स्मार्टफोन की कीमतें 18 से बीस हज़ार रुपये तक हो जाएंगी तो एक बड़ी आबादी को इंटरनेट से जोड़ पाना संभव नहीं होगा। हमें ध्यान रखना ज़रूरी है कि भारत में इंटरनेट से जुड़ने का पहला रास्ता मोबाइल फ़ोन ही रहा है। भारत में अधिकांश लोगों ने इंटरनेट से अपने आप को केवल मोबाइल फ़ोन के जरिए ही जोड़ा है। और पिछले साल नवंबर में सरकार के और उद्योग के आंकड़ों ने हमें बताया था कि लंबे समय के बाद भारत में इंटरनेट की ग्रोथ रेट भी कम हुई है।
जोड़ा है, सरकार ने संसद में बताया कि देश में GST के जरिए जितना टैक्स कलेक्शन हो रहा है उसमें 90 फीसद टैक्स टॉप 22 फीसद कारोबारियों से आता है। टॉप के 22 फीसद कारोबारी उन्हें माना गया जिनका सालाना बिजनेस टर्नओवर 50 करोड़ रुपए या इससे ज्यादा है। उधर एक रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया कि सरकार को टैक्स से लगने वाले टैक्स पर लगने वाले जो सरचार्ज हैं उसके जरिए जो कमाई हुई है वो भी बढ़ी है। वित्त वर्ष 2022-23 और 23-24 के दौरान चार गुना की बढ़ोतरी हुई है इस आंकड़े में। सर, क्या मतलब है इन GST आंकड़ों का?
GST के और टैक्स कलेक्शन के दो महत्वपूर्ण आंकड़े आए और ये दोनों भारत के टैक्स सिस्टम की एक बड़ी असंगति बताते हैं। पहली चीज़ तो आप GST के आंकड़े को देखिए जो सरकार की तरफ से बताया गया कि भारत में टॉप 22 परसेंट कंपनियां भारत का 90 परसेंट GST देती हैं। यानी अगर भारत में सौ रुपये का GST कलेक्शन होता है तो 22 कंपनियों से 90 रुपये आते हैं और ये वो कंपनियां हैं जो 50 करोड़ से ऊपर के टर्नओवर की हैं। इसके कई सारे मतलब हमारे लिए हो सकते हैं। एक तो ये कि जब GST आया था तो एक कहा गया था कि भारत का टैक्स बेस बड़ा होगा, भारत में हर कारोबारी को टैक्स देना पड़ेगा, टैक्स के दायरे से कोई बाहर नहीं रहेंगे। GST आते ही सरमुड़ाते ओले पड़े थे, विरोध हुआ, राजनीतिक रूप से मुश्किल हुआ, पर सरकार एक कंपोजिशन स्कीम लाई और उस कंपोजिशन स्कीम के जरिए वो जो पुरानी व्यवस्था एक्साइज के दौर में चलती थी कि बहुत सारे लोगों को GST से एग्जाम्प्ट किया जाता था टर्नओवर के आधार पर, उस टर्नओवर के आधार पर एग्जम्पशन की प्रक्रिया शुरू की गई। हम लोग एक पुराने इकोनॉमिका में इस बात पर चर्चा कर चुके हैं कि भारत में GST के कितने रिटर्न फाइल होते हैं और उनके बदले कितना टैक्स आता है। इसमें ये बताता है कि भारत में GST का पूरा का पूरा बेस कुछ बड़ी कंपनियों के पास पहुंच गया है जिनके ऊपर सरकार अपने टैक्स रेवेन्यू के लिए निर्भर है। तो टैक्स का बेस बढ़ाने का जो GST के आधार पर GST के की दरें कम करके टैक्स के बेस बढ़ाने की कोशिश थी, वो यहाँ पर कमज़ोर होती दिखाई देती है। पहली चीज़ ये। दूसरा, और गहराई से जाकर देखें तो भारत में 50 करोड़ के टर्नओवर वाली कितनी कम कंपनियां हैं, कितना छोटा हिस्सा है भारत में 50 करोड़ से ऊपर के टर्नओवर वाली कंपनियों का।
कंपनी है, राइट,
यानी इसका मतलब यह है कि ज़्यादातर कंपनियां जो टैक्स नहीं दे रही हैं वो या तो किसी एग्जम्पशन स्कीम का, का हिस्सा है, कंपोजिशन जैसी किसी छूट योजना का हिस्सा है, या फिर वो टैक्स के नेट से बाहर है।
बाहर हैं,
सरकार का पूरा तंत्र उनको टैक्स के दायरे में नहीं ला पा रहा है। और यहाँ से हमें एक चीज़ और समझना ज़रूरी है कि जब हम ये कहते हैं कि भारत में निवेश के आधार पर, मैन्युफैक्चरिंग में निवेश और बाकी जगह निवेश के आधार पर रोजगार आएगा, तो जब 50 करोड़ के, के सालाना टर्नओवर वाली कंपनियां ही इतनी हैं जो टैक्स दे पाएंगी, तो फिर आप इन कंपनियों से रोजगारों की और इनसे बड़े निवेश की उम्मीद कैसे कर सकते हैं।
कैसे कर
तो ये पहला आंकड़ा है और ये आंकड़े अब धीमे धीमे GST के को इतना समय बीत चुका है तो GST के कई सारे महत्वपूर्ण आंकड़े आ रहे हैं और शायद सरकार इस पर दोबारा विचार करेगी कि आखिर GST से जो भारत का टैक्स बेस बढ़ाने की व्यवस्था थी वो क्यों नहीं हो पाई। यहाँ आप एक, एक तार और जोड़ सकते हैं कि भारत में हम लगातार एक इस पर इस तरीके के आंकड़ों पर चर्चा करते रहें कि जब जब भारत में महंगाई बढ़ती है, थोक कीमतें बढ़ती हैं, तो GST के कलेक्शन में बढ़ोतरी होती है। उसे भी आप यहाँ से जोड़कर देख सकते हैं कि कच्चे माल का सबसे ज़्यादा खरीद करने वाली यही बाईस फीसदी कंपनियां हैं, यही सबसे ज़्यादा उत्पाद बनाती हैं और बाजार में इनका सबसे बड़ा हिस्सा है और यही सरकार को सबसे ज़्यादा टैक्स देती हैं। दूसरा जो आंकड़ा आया सरचार्ज से कलेक्शन का, वो वो और भी महत्वपूर्ण है। इस पर भी बहसें लगातार चलती रही हैं। ये पता चला है कि भारत में जो सरचार्ज से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स पे सरचार्ज से कलेक्शन है वो 2022-23 में चार गुना हो जाएगा पिछले साल की तुलना में, जो कि 2021-22 में था। ये राज्यसभा को सरकार ने ने बताया। और ये आंकड़ा ये बताता है कि भारत में कितना ऐसा टैक्स है जो सरचार्ज के जरिए नॉर्मल टैक्स सिस्टम से बाहर पहुंच चुका है। 2022 का आंकड़ा ये बता रहा है कि सरचार्ज से करीब सरकार को जो अलग अलग taxes, corporate tax, income tax और, और कस्टम्स पर जो टैक्स लगते हैं, उससे सरकार को 2021-22 में शुभम चालीस हज़ार करोड़, चालीस हज़ार सात सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का सरचार्ज कलेक्शन हुआ था, जो 2023 के रिवाइज एस्टीमेट के हिसाब से एक लाख तिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का कलेक्शन सरचार्ज से हुआ है। ध्यान रखना जरूरी है कि सरचार्ज को सरकार राज्य सरकारों के साथ नहीं बांटती है, यह केंद्र सरकार अपने लिए रखती है, अलग से लेकर आती है।
नहीं बांटती है, बिल्कुल। अब बात करते हैं सरकार के बजट की, क्योंकि ये सरचार्ज, इस GST होता है बजट का हिस्सा। वित्त वर्ष 2022-23 खत्म होने को, लेकिन सरकार ने इस वर्ष के लिए पिछले साल जो बजट पेश किया था वो कम पड़ गया है और अतिरिक्त बजट के लिए सरकार को संसद की मंजूरी लेनी पड़ी है। मंगलवार को अतिरिक्त एक लाख अड़तालीस हजार करोड़ रुपए के खर्च के लिए सरकार ने लोकसभा से मंजूरी ली है। वित्त वर्ष 2022-23 में यह दूसरी बार है जब सरकार को अतिरिक्त बजट के लिए संसद से मंजूरी लेनी पड़ी। सर, ऐसे कौन से खर्चे बढ़ गए अचानक जो सरकार को अतिरिक्त पैसे की मांग करनी पड़ी,
शुभम, अगले साल का बजट पेश हो चुका है, लेकिन पिछले साल का बजट अभी चल रहा है क्योंकि वित्त वर्ष खत्म नहीं हुआ है और यहाँ हमें बजट बेहाथ होता दिख रहा है। ये दूसरी बार ऐसा हुआ है, है पिछले वित्त वर्ष में जब सरकार को दूसरी सप्लीमेंट्री या दूसरी डिमांड फॉर ग्रांट्स लेकर आनी होती है। बजट की प्रक्रिया होती है कि सरकार एक साल भर का खर्चा अप्रोप्रिएशन बिल के जरिए बजट से संसद से मंजूर कराती है और फिर अगर खर्चा आकलन से ज़्यादा जाता है तो उसके लिए एक अनुदान या अनुपूरक मांगे आमतौर पर दिसंबर में संसद के शीतकालीन सत्र में पेश की जाती हैं। पर इस बार एक विशिष्ट स्थिति दिखाई दी जब सरकार को बजट सेशन में एक और अनुपूरक मांग लानी पड़ी जो एक लाख अड़तालीस हजार करोड़ रुपए की, और इसमें जो सबसे बड़ा खर्च हुआ है वो जो बढ़ोतरी हुई है वो फर्टिलाइजर सब्सिडी के मद में हुई है।
लानी पड़ी?
2023 में फर्टिलाइजर सब्सिडी के लिए सरकार ने उनतीस हजार छह सौ छप्पन करोड़ रुपए की अतिरिक्त मंजूरी संसद से मांगी है। संसद में शोर शराबे के बीच डिमांड फॉर ग्रांट्स या जो मनी बिल था ये पारित हुआ है। और शुभम, इसके बाद भारत में इस साल यानी इस वित्त वर्ष में 31 मार्च तक 2023 के वित्त वर्ष में भारत में सब्सिडी का, फर्टिलाइजर सब्सिडी का बिल दो दशमलव पचपन लाख करोड़ रुपए हो जाएगा, जो पिछला साल जब शुरू हुआ था अप्रैल में और फरवरी में जब बजट पेश किया गया था तो, तो केवल एक दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए का आकलन माना गया था। यानी पूरा का पूरा फर्टिलाइजर सब्सिडी का आकलन एकदम सर के बल खड़ा हो गया है और सारा का सारा सारे, सारे कैलकुलेशन जो साल भर के थे, क्योंकि उर्वरक के कच्चे माल की कीमतें बढ़ी हैं। अब आपको ये समझ में आया कि सरकार फर्टिलाइजर सब्सिडी को लेकर इतनी बेचैन क्यों है, वो तरह तरह की कोशिशें क्यों कर रही है कि लैंड होल्डिंग के आधार पर या बाकी चीज़ों के आधार पर आ, पर फर्टिलाइजर की सब्सिडी में कमी की जाए और इसमें फर्टिलाइजर के सब्सिडी के बिल को कम किया जाए।
क्यों है?
दूसरा जो बड़ा हिस्सा है वो इसमें आ, इसमें पच्चीस हज़ार करोड़ का जो यूनिवर्सल सर्विस फंड ऑब्लिगेशन का जो पैसा कलेक्ट किया गया था सप्लीमेंट्री ग्रांट्स में, में उनका एडिशनल ट्रांसफ़र किया गया है। और तीसरा जो बड़ा हिस्सा है वो तैंतीस हज़ार सात सौ अट्ठारह करोड़ रुपए का, का one rank one pension defence ministry का जो पेंशन का हिस्सा है उसके भुगतान के लिए उसके एरियर के तौर पर दिया गया।
पेंशन के लिए है।
इसमें ओ आर ओ पी के करीब चौबीस हज़ार चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए के एरियर्स हैं आर्मी और नेवी और एयरफोर्स के मिलाकर। तो इस हिसाब से साल खत्म होने से पहले सरकार की जो बजट की गणित थी वो गड़बड़ा गई है। तो इसलिए अगर आपने फरवरी में पेश बजट के आधार पर ये आ, कोई गणना की है कि भारत के सरकार का वित्तीय वित्त वर्ष में राजकोषीय घाटा इस स्तर पर रहेगा, तो ये जब संशोधित आंकड़े हमारे सामने आएंगे इस साल के मध्य तक, तब ये गणित बदली हुई दिखाई देगी।
तो तस्वीर बदली दिखेगी। National highway authority of India यानी NHAI ने वित्त वर्ष 2023-24 में उन्नीस सौ सतासी किलोमीटर के राजमार्गों के मोनेटाइजेशन का लक्ष्य रखा है। मोनेटाइजेशन का मतलब सीधी सी बात है कि उन सड़कों को बेचा जाएगा। टोल ऑपरेट ट्रांसफर सिस्टम और इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट के जरिए हाईवे का मोनेटाइजेशन किया जाएगा। इस योजना के तहत राजमार्गों के कुल 30 खंडों का मोनेटाइजेशन होगा, उनके लिए चुने गए हैं। सर, कौन-कौन से खंडों का मोनेटाइजेशन होगा और ये स्थिति आ क्यों गई?
दो तीन आंकड़े समझने की ज़रूरी की ज़रूरत है यहाँ पर। उसके बाद हम देखते हैं कि कौन कौन से खंडों पर बनी हुई सड़कें जो NHAI ने बनाई हैं जिन्हें बेचा जाएगा। पहली चीज़ ये समझना ज़रूरी है कि NHAI पिछले दो साल से से ज़बरदस्त दबाव में है कर्ज को लेकर। करीब करीब जो ताज़ा आंकड़ा हमारे पास है वो 2021-22 का आंकड़ा हमारे पास है, उस हिसाब से शुभम NHAI पर तीन दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए का कर्ज है। आपको याद होगा कि सरकार ने पिछले साल के बजट में NHAI को बाजार से नए कर्ज उठाने से रोक दिया था और पिछले दो साल से भारत में सड़कें बनने की रफ्तार सुस्त और धीमी पड़ी हुई है। NHAI एक डेट ट्रैप की तरफ खिसकती दिख रही है। हालांकि सरकार की तरफ से यह भी कहा गया कि इसको संभालने की कोशिश की जा रही है, पर भारत में सड़क परियोजनाओं के क्रियान्वयन पर इसका असर दिखाई दे रहा है और इसे पूरा करने के लिए, डेट को पूरा करने के लिए NHAI को अपने अपनी सड़कों को टोल ऑपरेट ट्रांसफर के जरिए बनी हुई सड़कों को प्राइवेट सेक्टर को देना पड़ रहा है।
देना पड़ेगा।
इसलिए जो सरकार ने एसेट मोनेटाइजेशन का प्लान, जिसे आप सरकारी संपत्तियों के निजीकरण का प्लान कह सकते हैं, उसे जो बनाया था, जिसमें दो हज़ार इक्कीस बाईस से दो हज़ार चौबीस पच्चीस के बीच में NHAI को छह लाख करोड़ रुपए रुपए का जो प्लान का, का जो सरकार का नेशनल मोनेटाइजेशन प्लान था, उसमें एक दशमलव छह लाख करोड़ रुपए का सबसे बड़ा हिस्सा NHAI की सड़कों का था।
सड़कों का
यानी 2024 तक कर्ज की जो स्थिति है NHAI को, उसे पूरा करने के लिए एक दशमलव छह लाख करोड़ रुपए की बनी हुई सड़कें बेची जाएंगी। इस प्रक्रिया में एक, एक, एक कुछ सड़कों का मोनेटाइजेशन पिछले साल किया गया है। अब हम आते हैं इस साल के लिए। इस साल सरकार लगभग 1900 किलोमीटर, 2000 किलोमीटर के आसपास की सड़कों की बिक्री करने की तैयारी कर रही है अगले वित्त वर्ष में, ताकि NHAI के पास फंड्स आ सकें, वो कर्ज चुका सके, सड़कें बनाने के लिए संसाधन रह सके। इसमें त्रिची मदुरई का एक स्ट्रेच है 124 किलोमीटर का, दूसरा राजस्थान और गुजरात को जोड़ने वाला एक बारन शिवपुरी का स्ट्रेच है जिसको प्राइवेट सेक्टर को दिया जाएगा, जैतपुर सोमनाथ गुजरात का एक स्ट्रेच है जिसको दिया जाएगा, और हरियाणा में रोहतक बावल का एक स्ट्रेच स्ट्रेच है जिसे प्राइवेट सेक्टर को दिया जाएगा। आमतौर पर एसेट मोनेटाइजेशन की कोशिशें पिछले साल बहुत निशाने पर नहीं बैठी हैं।
लेकिन फिर भी NHAI की जो परिस्थिति है उसमें NHAI की बनी हुई सड़कों को बेचकर NHAI को फंड मिलेगा, तब सड़कों का आगे विकास भी हो आ, किया जा सकेगा और कर्ज भी चुकाए जा सकेंगे।
चलिए अगली खबर आरबीआई की ओर से महंगाई को लेकर। महंगाई को बेहतर तरीके से समझने के लिए, आंकने के लिए और उससे बेहतर तरीके से लड़ने के लिए आरबीआई का ये मानना है कि सीपीआई में बदलाव की ज़रूरत है। आरबीआई ने कहा है कि संशोधित सीपीआई से उसे मुद्रास्फीति को काबू करने में मदद मिलेगी। सर, क्या तैयारी है इस मोर्चे पे?
ये बेहद दिलचस्प खबर है। <clears throat> रिजर्व बैंक की तरफ से शुभ में एक पेपर आया कल, और वो पेपर आया और उसमें उसमें उस रिसर्च पेपर में, जब रिजर्व बैंक की तरफ से रिसर्च पेपर आता है तो माना जाता है कि रिजर्व बैंक का बोर्ड या रिजर्व बैंक का जो मैनेजमेंट है या जो उनके इकोनॉमिस्ट है वो लगभग ऐसा सोच रहे हैं और वो सरकार को अलग अलग तरीकों से इसे बताते हैं, कभी सीधे बताते हैं, कभी रिसर्च और पेपर के जरिए बताते हैं। ये इस पेपर में आ, सरकार से कहा गया कि वो जो सीपीआई है, भारत का जो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है, जो खुदरा महंगाई है, जिसके आधार पर रिजर्व बैंक ब्याज दरें तय करता है और, और उसे आधार बनाकर रिजर्व बैंक का का जो टॉलरेंस लेवल है चार और छः फीसदी का तय करता है और उस आधार पर ब्याज दरें में बदलाव किया जाता है, उसमें कुछ खोट है, उसमें गलतियाँ हैं। अब इसकी इसके पीछे की कहानी समझिए, जो दिलचस्प कहानी है। फरवरी का जब आंकड़ा आया तो उसमें भारत में महंगाई रिजर्व बैंक के के टारगेटेड लक्ष्य से ऊपर थी। एक तरह से रिजर्व बैंक साल भर में ब्याज दरें बढ़ाने के बाद भी महंगाई को छः फीसदी से नीचे नहीं ला पाया।
नहीं ला पाया।
खाद्य महंगाई तो सात फीसदी के रेंज में बनी रही और रिजर्व बैंक को सरकार को बताना भी पड़ा कि हम इस मुहिम में असफल रहे हैं। अब रिजर्व बैंक के इकोनॉमिस्ट ने सरकार से कहा है कि जिस तरह से सीपीआई की गणना की जा रही है उस गणना में कई सारी खोट है, जिसके आधार पर महंगाई शायद जो वास्तविक स्थिति है उससे ज़्यादा बढ़ी हुई दिखती है। हालांकि स्पष्ट रूप से नहीं कहा गया, पर इसमें बदलाव के जो संकेत दिए गए वो उन्हें हम पकड़कर आपको ये समझने की कोशिश कर सकते हैं। और दो महत्वपूर्ण चीज़ें थी इस महंगाई के आंकड़े में जिस पर रिजर्व बैंक को आपत्ति हुई। एक तो दूध की कीमतें और दूसरी अनाज की कीमतें। हम लोग लगातार शुभम money central में डिस्कस कर रहे हैं कि भारत की खाद्य महंगाई में दूध और अनाज की कीमतों ने पूरा खाद्य महंगाई का आंकड़ा या गणित बिगाड़ दिया है।
इस पर चर्चा करें,
रिजर्व बैंक ने अपने इस पेपर में कहा है कि सरकार को कंज्यूमर स्पेंडिंग का नया सर्वेक्षण कराना चाहिए, क्योंकि जो पुराना सर्वे है वो करीब करीब सात आठ साल पुराना हो चुका है और उस पुराने कंज्यूमर स्पेंडिंग सर्वे के आधार पर सरकार जो दो हज़ार बारह का है दरअसल ये जो मौजूदा सीपीआई बेस है वो वो लगभग दस साल पुराना हो चुका है। इस आधार पर सरकार जब महंगाई का आकलन करती है तो जो खपत का हिसाब लगाती है, हमारी आपकी आम लोगों की खपत का हिसाब लगाती, वो करीब बारह साल पुराना हो चुका है। इस पेपर का, रिसर्च पेपर का आरबीआई का एक कहना है कि लोगों की खपत का तरीका बदल गया है और ये आंकड़ा सिर्फ खाद्य महंगाई को ही ज़्यादा रिफ्लेक्ट करता है। हमारे खर्च में जो बाकी हिस्से हैं, जो नॉन फूड एक्सपेंडिचर हैं, जो सर्विसेज के एक्सपेंडिचर हैं, उनको सही ढंग से आंकड़ा रिफ्लेक्ट नहीं करता है। तो लोगों के जो बाकी खर्च हैं उन्हें भी समेटा जाना चाहिए। भारत में कंज्यूमर एक्सपेंडिचर का, जिसको हम सीईएस बोलते हैं, कंज्यूमर एक्सपेंडिचर सर्वे नए सिरे से होना चाहिए और उस सर्वे के आधार पर सीपीआई का जो पूरा फार्मूला है, खुदरा महंगाई को नापने का पूरा फार्मूला है, उसे बदला जाना चाहिए ताकि महंगाई की, लोगों के खर्च के हिसाब से महंगाई की वास्तविक तस्वीर सामने आ सके।
सामने आ सके,
अब महंगाई के, जब महंगाई नियंत्रण में नहीं है, तो महंगाई के भीतर क्या है, ये कैसे निकल रही, इसे लेकर एक दिलचस्प एकेडमिक बहस सरकार और, और रिजर्व बैंक के बीच शुरू हो रही है।
अब आने वाली महंगाई से जुड़ी एक खबर सुनिए। अमेरिका के इन्वेस्टमेंट बैंकर गोल्डमैन सैक्स ने दुनिया भर में कमोडिटी सुपर साइकिल की आशंका जताई है। चीन में मांग बढ़ने की संभावना और दुनिया भर में पूंजी का प्रभाव बढ़ने से प्रमुख कमोडिटीज के दाम बढ़ने की आशंका है। खासतौर पर कच्चे तेल की और कॉपर की कीमतों में फिर से तेजी की संभावना लगाई जा रही है। सर, क्यों आएगी तेजी, क्या वजह है, कौन कौन सी कमोडिटी है?
गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट आमतौर पर मौजूदा धारणाओं के बिल्कुल विपरीत है और गोल्डमैन सैक्स अपनी इस रिपोर्ट में यह बता रहा है और नंबर्स के साथ, डेटा के साथ बता रहा है कि कमोडिटीज़ का जो सुपर साइकिल शुरू हुआ था, सुपर साइकिल का मतलब है जब कमोडिटीज़ में लंबी तेजी का दौर शुरू होता है, वो सुपर साइकिल मजबूत है और चल रहा है। जबकि हम तात्कालिक तौर पर रोज देखते हैं कि मंदी की आशंकाओं के कारण कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट आई है, कुछ कमोडिटीज़ की कीमतों में भी कमी आई है। लेकिन गोल्डमैन सैक्स का मानना है कि कई सारे ऐसे फैक्टर हैं जिन फैक्टर्स के कारण दुनिया में कमोडिटीज़ की महंगाई लंबे समय तक चल सकती है और गोल्डमैन सैक्स का आकलन निश्चित तौर पर दुनिया के बैंकों के कान में किसी शोर की तरह जाएगा, उनके कान के लिए अच्छी खबर नहीं है। गोल्डमैन सैक्स ने जो नंबर बताए हैं उसने लंबी अवधि के लिए पंद्रह हज़ार डॉलर पर टन के कॉपर का रेट रखा है, जो करीब करीब आठ हज़ार, साढ़े आठ हज़ार, नौ हज़ार डॉलर पर टन के आसपास है। गोल्डमैन सैक्स का मानना है कि कॉपर जो सबसे महत्वपूर्ण और इस सबसे ज़्यादा कमोडिटीज़ के मामले में बाजार का मूड क्या है, कमोडिटी सुपर साइकिल का जो सबसे बड़ा इंडिकेटर है, सबसे बड़ा संकेतक है, या जिसको आप धंधा बाजार कह सकते हैं, वो कॉपर होता है, तांबा होता है। तो तांबे की कीमतों को नौ हज़ार से पंद्रह हज़ार पर टन के आसपास का आकलन गोल्डमैन सैक्स ने दिया है कमोडिटी में। आ, ये माना गया है कि आ, सोने का भाव तो 2000 डॉलर से ऊपर पहुंच ही गया, हम लोगों ने कल डिस्कस किया था, और ये माना जा रहा है कि 2000 डॉलर से ऊपर 2100 डॉलर के आसपास प्रति औंस के आसपास जा सकता है। तेल की कीमतों में भी हालांकि गोल्डमैन सैक्स ने hundred billion hundred dollar पर बैरल के आकलन को थोड़ा कम किया है, पर 80 से 90 डॉलर पर बैरल के आसपास के आकलन अभी उपलब्ध हैं। तो ये तो हुई उन लक्ष्यों की बात जो दुनिया के बड़े निवेशक मान रहे हैं। वजह इसकी क्या बताई गोल्डमैन सैक्स ने, वो महत्वपूर्ण है। गोल्डमैन सैक्स का मानना है कि पिछले सात आठ सालों में दुनिया में कमोडिटीज़ के की खोज में, उत्पादन में और माइनिंग में निवेश कम होता चला गया है और आ, उस निवेश की कमी के कारण जो क्षमताएं हैं वो सीमित हैं। दूसरी चीज़ ये कि कोविड के दौरान जिस तरह से दुनिया में डिसरप्शंस आए थे, कारोबार रुका था, बिक्री रुकी थी, उसके बाद कंपनियों ने अपनी मौजूदा परियोजनाओं पर निवेश और भी कम कर दिया है। बाजार ने अब मौजूदा परिस्थिति में उत्पादन और मांग और आपूर्ति के हिसाब से अपने आप को ऐसे एडजस्ट किया है जिससे कि बाजार में लगातार मांग से कम आपूर्ति रहेगी आने वाले समय में, क्योंकि क्षमताएं तैयार नहीं और नई क्षमताओं में निवेश नहीं है। दूसरा जो महत्वपूर्ण फैक्टर यह है कि माइनिंग सेक्टर में निवेश लंबे समय के लिए किया जाता है और उसके लिए सस्ता कर्ज चाहिए। कर्ज सस्ता नहीं है, कर्ज महंगा हो गया है, इसलिए नई माइनिंग परियोजनाओं में भी आने वाले समय में निवेश नहीं आएगा। ये दोनों परिस्थितियां ये बता रही हैं कि कमोडिटी की कीमतों में आने वाले समय में बढ़ोतरी दिखाई देगी।
ग्लोबल बैंकिंग संकट और स्विट्जरलैंड के बैंक Credit Suisse के फेल होने की वजह से अब भारत के बैंकों में चिंता है। चिंता ये है कि भारत के कई बैंक बॉन्ड के जरिए महंगा कर्ज उठाएंगे, ऐसे उम्मीद जताई गई है। खासकर 81 बॉन्ड के जरिए जुटाने वाला जो धन होगा वो पहले के मुकाबले ज़्यादा महंगा पड़ेगा। Credit Suisse के 81 बॉन्ड के निवेशकों को करीब 17 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। 17 अरब डॉलर के जो 81 बॉन्ड थे उनको राइट ऑफ कर दिया गया और इनके जो निवेशक थे उनको भारी नुकसान हुआ है, जिसके बाद निवेशक बैंकों के 81 बॉन्ड से निवेश से परहेज करेंगे और कर रहे हैं। निवेशकों को आकर्षित करने के लिए बैंकों को बॉन्ड पर रिटर्न की दर बढ़ानी पड़ सकती है। आशंका यह भी है कि भारत में Credit Suisse के लिए काम कर रहे कर्मचारियों की नौकरी जा सकती है और अमेरिका के बैंकिंग संकट की वजह से भारतीय आईटी कंपनियों के मुनाफे पर चोट पहुंच सकती है। देखिए, अब तक ये बात थी अमेरिका तक, ये बात थी स्विट्जरलैंड तक, लेकिन अब इसकी परतें खुली तो अब इसका असर भारत के कई उद्योगों पर दिखने लगा है। पहले बात करते हैं आईटी सेक्टर की। सर, भारत के आईटी सेक्टर में इतनी बेचैनी क्यों है?
आ, दो बड़े सेक्टर जिन पर सीधा असर दिख रहा है और अगर आप शेयर बाजार करीब से देखते हैं तो शेयर बाजार इसे रिफ्लेक्ट कर रहा है। हालांकि भारत के नियामकों ने, भारत की सरकार की तरफ से और रिजर्व बैंक की तरफ से कहा गया है कि भारत के बैंक रिजिलियंट है, इनके अंदर क्षमता है, इसका बड़ा असर नहीं पड़ेगा, भारत की अर्थव्यवस्था ये जो ताज़ा बैंकिंग संकट है इससे इससे अप्रभावित रहेगी, थोड़ा बहुत असर होगा। लेकिन सब सूचना तकनीक कंपनियों में ज़्यादा बेचैनी और घबराहट है शुभम। इसकी वजह यह है, इसका जो मुख्य वजह है कि जो बीएफएसआई इंडस्ट्री है, जो बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज इंडस्ट्री है, वो भारत की सूचना तकनीक कंपनियों की सबसे बड़ी ग्राहक है। आंकड़े बताते हैं कि भारत की जो बड़ी आईटी कंपनीज हैं उनका करीब चालीस से पैंतालीस परसेंट रेवेन्यू सिर्फ इस इंडस्ट्री से आता है, बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज इंडस्ट्री से आता है।
अच्छा।
Credit Suisse के संकट के बाद दुनिया भर के बैंक अपने खर्च में कमी कर रहे हैं, क्योंकि उनके बॉन्ड, उन्होंने जो बॉन्ड में निवेश कर रखा है, बॉन्ड की कीमत घट रही है और यील्ड ज़्यादा हो रही है। उनके वित्तीय, उनके पास उन्होंने जिनको कर्ज दे रखे हैं उनसे कर्ज चुकाने में उन्हें आने वाले समय में दिक्कत होने वाली है, इस वजह से। और दूसरी रेगुलेटर्स भी Credit Suisse के संकट और एसवीबी के संकट, जो दोनों अलग अलग धुरी थी, दोनों संकटों के कारण अब बैंकों के कामकाज को और करीब से समझ रहे हैं और उन्हें अपनी सेफ्टी के लिए, किसी संकट से बचने के लिए कुछ और ज़्यादा प्रूडेंशियल मेजर्स में जाना पड़ेगा, जहां उनको कैपिटल ज़्यादा इन्वेस्ट करनी पड़ेगी। ये स्थिति बैंकिंग सर्विसेज के विस्तार के लिए, आईटी सेक्टर में नए निवेश के लिए, नई सेवाएं, नए सॉफ्टवेयर लगाने की परिस्थिति के तौर पर पर चुनौतीपूर्ण है। और इसलिए माना जा रहा है कि भारत की आईटी कंपनियों के मुनाफों में 30 बेसिस पॉइंट तक की कमी आ सकती है। इसमें भी खासतौर पर ध्यान देने की बात यह है शुभम कि उत्तर अमेरिका का जो बाजार है बीएफएसआई इंडस्ट्री का, वो भारत की आईटी कंपनियों के कारोबार में पचास फीसदी हिस्सा रखता है। यानी भारत की विप्रो और इन्फोसिस, टीसीएस जैसी जो बड़ी कंपनियां हैं वो कंपनियां इस बाजार में सबसे ज़्यादा सर्विसेज देती हैं, इन्हें प्रोवाइड करती हैं और इस वजह से आईटी कंपनियों के स्टॉक्स पर ज़्यादा दबाव दिख रहा है और ये माना जा रहा है कि जब तक ये संकट नहीं उभरेगा आईटी कंपनियों के रेवेन्यूज़ में, राजस्व में गिरावट आएगी।
देती हैं,
अब ये तो हुई बात शेयर बाजार के निवेशक की दृष्टि से। शेयर बाजार के निवेशक इस बात को समझ रहे हैं, बाजार में सूचना तकनीक कंपनियों के स्टॉक्स में जो जिस तरीके की गिरावट या दबाव दिख रहा है पिछले कुछ दिनों से संकट के बाद हमें दिखाई देता है। दूसरी चीज़ आप समझिए रोजगारों के नज़रिए से, रोजगारों के बाजार की तरफ से के दृष्टि से ही हमें समझना ज़रूरी है अर्थव्यवस्था को भारत में हर मामले को। भारत में, में बीएफएसआई इंडस्ट्री और आईटी इंडस्ट्री पिछले दस एक साल के सबसे बड़े संगठित रोजगार प्रदाता हैं और हमने आईटी इंडस्ट्री में रोजगारों की छटनी का एक दौर पिछले एक साल में देखा, जहां पर स्टार्टअप और जो न्यू इकोनॉमी की कंपनियां थीं उन्होंने छटनी की।
रोजगार देने वाले।
अब जो बड़ी पुरानी कंपनियां हैं, जो जिन्हें आप आईटी सेक्टर की बड़ी मजबूत कंपनियां मान सकते हैं, जिनके पास बड़ी ग्राहक लिस्ट है और जो हायरिंग कर सकते हैं, वहाँ भी अगले एक साल में नौकरियों की संभावनाएँ सीमित हो जाएंगी, क्योंकि उन्हें अपने कारोबार में और अपने राजस्व में गिरावट की आशंका है ताजे बैंकिंग संकट के कारण। तो संकट एसबीबी का था, Credit Suisse का था, असर हो गया विप्रो, टीसीएस और इन्फोसिस की नौकरियों पर।
सर अब बात करते हैं बैंकों की। बैंकों में ये चिंता क्यों है?
बैंकों में आ, भारत के बैंक बड़े अनोखी वजह से चिंतित हैं। <clears throat> शुभम ने आपको बताया कि 81 बॉन्ड को लेकर पूरी दुनिया में अजीब सी सनसनी है, क्योंकि 17 बिलियन डॉलर के, 17 अरब डॉलर के 81 बॉन्ड्स एकदम स्वाहा हो गए, खत्म हो गए। 81 बॉन्ड को लेकर भारत में पहले से भी चर्चा है। 81 बॉन्ड के बारे में आपको बता दें कि 81 बॉन्ड क्या होते हैं। 81 बॉन्ड एक तरीके के, आ, एक तरीके के परपेचुअल इक्विटी बॉन्ड होते हैं जो बैंक अपनी पूंजी जुटाने के लिए देते हैं। इसमें शेयर नहीं होता है, पर वो शेयर जैसे ही होते हैं और ये कभी भुनाए नहीं जाते, लंबे समय तक इसे रखा जाता है और इस पर थोड़ी बाजार से ज़्यादा ब्याज दर दी जाती है। ये अब ऐसा माना जा रहा है, मैंने कल कम से कम पाँच छः अलग अलग बैंकिंग के विशेषज्ञों से बात करने की कोशिश की, पूरी दुनिया में 81 बॉन्ड ऐसा माना जा रहा है बैंकिंग सिस्टम की नई फॉल्ट लाइन बन गए हैं, नया दरार बन गए हैं, क्योंकि इसके जरिए बैंकों को एक बहुत आसान विंडो उपलब्ध हो गई थी, जिस विंडो के जरिए उनको अपनी इक्विटी तो नहीं बेचनी पड़ती थी, पर पूंजी लाने के लिए वो इक्विटी जैसा एक बॉन्ड बेच लेते थे।
बेच लेते
भारतीय बाजार में हमें 81 बॉन्ड को लेकर बैंकों के बीच काफ़ी सनसनी है। हम आपको आंकड़े बताएंगे कि भारत के, भारत के बैंकों के 81 बॉन्ड कितने हैं, पर इससे पहले आप एक ताज़ा घटनाक्रम याद कीजिए। यस बैंक का 81 बॉन्ड अदालत तक अदालत में चक्कर काट रहा है। जैसे ही जब यस बैंक संकट में आया था और जैसे Credit Suisse को उबारा गया यूबीएस के जरिए, वैसे ही भारत की सरकार ने भी एसबीआई के, के नेतृत्व में कंसोर्टियम बनाकर यस बैंक को संकट से उबारा था तीन साल पहले।
यस बैंक को।
और अब जब वो उसकी लॉक इन पीरियड खत्म हुई तो यस बैंक के करीब 8000 करोड़ के, शायद 8400 करोड़ रुपए के आसपास के यस बैंक के, के 81 बॉन्ड थे, जिन्हें खत्म कर दिया गया, जिन्हें बंद कर दिया गया और इसे लेकर कानूनी खींचतान चल रही है।
खत्म किया
भारत के बैंकों ने भी पिछले साल आ, सालों में 81 बॉन्ड के जरिए ठीक ठाक राशि जुटाई है। हालांकि एनालिस्ट के बीच में या जानकारों के बीच में इस बात पर थोड़ा सा मतभेद है। उनका मानना है कि भारत के बैंकों का 81 बॉन्ड का एक्सपोजर कम है दुनिया के बैंकों की तुलना में, पर छोटा नहीं है। H D F, H D F C bank के पास पंद्रह हज़ार तीन सौ तिरसठ करोड़ रुपए की 81 कैपिटल है। आईसीआईसीआई बैंक के पास दस हज़ार करोड़ की, दस हज़ार चार सौ चौदह करोड़ रुपए की 81 कैपिटल है। आ, अगर आप सरकारी बैंकों में देखें तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास छब्बीस हज़ार नौ सौ चालीस करोड़ रुपए की 81 कैपिटल है, जो 81 बॉन्ड से जुटाई गई। और एसबीआई और केनरा बैंक और पंजाब नेशनल बैंक के तीन ऐसे बड़े बैंक हैं जिनकी टोटल, आ, टोटल कैपिटल में 81 बॉन्ड कैपिटल का हिस्सा डेढ़ से दो फीसदी के आसपास है। बाकी जो बैंक है प्राइवेट बैंक, वहां पर एक फीसदी से लेकर पचास फीसदी के आसपास है, पर बड़ा नंबर मौजूद है। संकट ये नहीं है कि 81 बॉन्ड के बॉन्ड की क्राइ, की क्राइसिस के कारण भारत के बैंकों बैंकों में कोई बड़ा संकट आएगा। संकट ये है कि 81 बॉन्ड में निवेशक आसानी से नहीं मिलेंगे, क्योंकि जिस तरीके की परिस्थितियां दुनिया में 81 बॉन्ड को लेकर बन रही हैं, जो लंबे समय के लिए बैंकों को इक्विटी जैसा कर्ज देते थे, उन्हें अब बैंकों को 81 बॉन्ड प्लेस करने में और नया कर्ज लेने में दिक्कत होगी। आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते यूको बैंक ने साढ़े नौ परसेंट पर, पर 81 बॉन्ड जारी किया था, साढ़े नौ परसेंट पर।
परसेंट पर बिल्कुल
और ये परपेचुअल बॉन्ड है जो कि लंबे समय तक पूरी ज़िंदगी भर 81 यूको बैंक के, के 81 बॉन्ड होल्डर को ये, को ये ब्याज मिलेगा। कब तक यूको बैंक ये कर्ज पर ये ब्याज दे पाएगा, जबकि ब्याज पर जबकि बाजार में दरें कम होंगी।
दे पाए
और ये बैंकों की बेचैनी की सबसे बड़ी वजह है।
वजह है,
और इस बेचैनी की वजह को, को तकनीकी दायरे से बाहर निकलकर समझें कि अगर 81 बॉन्ड की कॉस्ट बढ़ती चली गई, मान लीजिए 81 बॉन्ड पर निवेश करने वालों ने 9% और 10% ब्याज दर मांगना शुरू कर दिया, तो पहली चीज़ तो बैंक की प्रॉफिटेबिलिटी बुरी तरह प्रभावित होगी। बैंकों के भविष्य के आंकड़ों के बारे में पता चलेगा कि आपको ये इतना ब्याज ही कैसे दे पाया, पाएगा जब इसका बिजनेस नहीं होगा। और अगर कैपिटल नहीं मिली तो बैंकों का कैपिटल बेस फ्रेजाइल होगा, कमजोर होगा। ध्यान रखना जरूरी है कि पिछले दो साल से सरकार ने सरकारी बैंकों को कोई नई इक्विटी नहीं दी है।
नहीं दी है। श्रीलंका को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से मंजूर हुए राहत पैकेज की पहली किस्त मिल गई है। श्रीलंका के राष्ट्रपति ने बुधवार को संसद में बताया कि आईएमएफ से तैंतीस बिलियन डॉलर, तैंतीस करोड़ डॉलर की पहली किश्त सोमवार को मिल चुकी है और आगे की सहायता के लिए आईएमएफ से अप्रैल में बातचीत शुरू की जाएगी। आईएमएफ ने श्रीलंका के लिए तीन अरब डॉलर का राहत पैकेज मंजूर किया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान है। पाकिस्तान को आईएमएफ से राहत पैकेज में लगातार देरी हो रही है। आईएमएफ की शर्त थी कि राहत पैकेज से पहले पाकिस्तान अपने मित्र देशों से कर्ज उठाए, इसके बिहाफ पर फिर आईएमएफ सोचेगा। इसके लिए पाकिस्तान ने सऊदी अरब से ब्याज मुक्त कर्ज की मांग की थी, लेकिन सऊदी ने पाकिस्तान की इस मांग को ठुकरा दिया, इनकार कर दिया। सर, अब पाकिस्तान का क्या होगा?
पाकिस्तान को साढ़े छः बिलियन डॉलर का बेल आउट पैकेज चाहिए आईएमएफ से, और आईएमएफ ने पिछले तीन चार महीनों से जो शर्तें रखी थी उनमें से कुछ शर्तें पूरी हुई और कुछ नहीं हुई। अभी जो ताज़ा मामला फंसा हुआ इस बात पर है, हमें याद होगा कि पाकिस्तान में जो ईंधन की कीमतें उनको लेकर एक नई व्यवस्था आई थी, जिस व्यवस्था में पाकिस्तान ने कहा था कि जो, जो अमीर लोग हैं, जो वेल्थी लोग हैं, जो उनके लिए हम पेट्रोल डीजल की कीमतों को महंगा करेंगे, जबकि उससे जो सब <clears throat> उस उससे जो टैक्स मिलेगा उस टैक्स से आईएमएफ की शर्त भी पूरी की जाएगी और जो आम लोग हैं उनके लिए पेट्रोल डीजल की कीमत कम रखी जाएगी। आईएमएफ इस पूरी स्कीम पर बहुत ज़्यादा संतुष्ट नहीं हो पाया है। ऐसा माना जा रहा है कि आईएमएफ ने इस स्कीम के पूरे डिटेल्स मांगे हैं और उसने मांगा है कि इसमें फ्रॉड कैसे रोका जाएगा, अमीर लोगों के लिए आप पेट्रोल की कीमत अलग कैसे करेंगे, गरीब लोगों के लिए पेट्रोल की कीमत कैसे हल करेंगे, सब्सिडीज़ कैसे इस्तेमाल की जाएंगी। इस वजह से आईएमएफ ने अभी तक पाकिस्तान को वित्त को सहायता उपलब्ध नहीं की है। एशिया की तीन अर्थव्यवस्थाएं आईएमएफ के दरवाजे पर हैं, तीसरी आखिरी अर्थव्यवस्था बची है जिसे अब बेल आउट मिलना है। बांग्लादेश ने आईएमएफ के के सुझाव पर अपने स्ट्रक्चरल रिफॉर्म शुरू कर दिए हैं। बांग्लादेश को भी आईएमएफ का बेल आउट मिलने की संभावना दिख रही है। श्रीलंका को लंबे समय बाद पैसा मिला है। पाकिस्तान ने अपनी जो भी कोशिशें की उसमें सऊदी अरब वाली कोशिश असफल रही। सऊदी अरब ने बगैर ब्याज के कर्ज देने से मना कर दिया है।
असफल है
हालांकि सऊदी अरब ने पिछले साल पा, पाकिस्तान को मदद करने का वादा किया था। अब जो ताज़ी सहायता अभी आईएमएफ के पास आई है वो चीन से आई, पाकिस्तान के पास आई है, वो चीन से आई है।
चीन से।
चीन की तरफ से जो चीन ने अपने आईएमएफ को अतिरिक्त रूप से सहायता दी है, जिसका जिसके इस्तेमाल से से पाकिस्तान अपनी अपने पेट्रोल डीजल के आयात के लिए थोड़ी बहुत पूंजी उपलब्ध करा सकता है।
आगे बढ़ते हैं money central झटपट। बेमौसम बारिश से फसलों को पहुंचे नुकसान की वजह से महंगाई फिर बढ़ सकती है। कई राज्यों में सब्जियों को हुए नुकसान से उनकी सप्लाई पर असर पड़ सकता है, जिस वजह से भाव बढ़ने के आसार हैं। उधर मौसम विभाग ने 23 मार्च को भी कुछ राज्यों में बारिश का अनुमान लगाया है। बरसात की वजह से सप्लाई और प्रभावित हो सकती है। टाटा मोटर्स ने कॉमर्शियल गाड़ियों के दाम बढ़ाने का फैसला किया। अप्रैल से कंपनी की कॉमर्शियल गाड़ियों के दाम पाँच फीसद तक बढ़ जाएंगे। कंपनी की तरफ से बताया गया कि बी एस सिक्स नियमों को लागू करने की वजह से इनपुट कॉस्ट बढ़ने की वजह से कॉमर्शियल गाड़ियों के दाम बढ़ाए जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त भी बी एस सिक्स ट्रांजिशन के लिए कंपनियों ने पंद्रह से बीस हज़ार रुपये तक दाम बढ़ाने की संभावना जताई है। केंद्र सरकार ने दुबई की एयरलाइंस एमिरेट्स की उस मांग को नकार दिया जिसमें एयरलाइंस ने भारत में पचास हज़ार अतिरिक्त हवाई सीटों की उड़ान मंजूरी मांगी थी। फिलहाल एमिरेट्स को भारत में छियासठ हज़ार हवाई सीटों के उड़ान संचालन की मंजूरी मिली हुई है। वेदांता ग्रुप की सब्सिडी हिंदुस्तान जिंक ने किया अंतरिम लाभांश के चौथे खेप का ऐलान। कंपनी वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के प्रति शेयर बाईस तेईस के लिए प्रति शेयर छब्बीस रुपये अंतरिम डिविडेंड देने का ये दो रुपये की फेस वैल्यू के हिसाब से तेरह सौ फीसद होता है। करीब ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए का डिविडेंड बांटेगी। इसमें से एक मोटा हिस्सा कंपनी के पास खुद आएगा जिसका इस्तेमाल वो कर चुकाने के लिए कर सकती है। सर, कोई टिप्पणी आपकी?
सब इन खबरों में सबसे महत्वपूर्ण खबर और सबसे आ, आ, बड़ा असर करने वाली खबर अमीरात के साथ भारत के हवाई और विमानन रिश्तों को लेकर है। अमीरात ने भारत से पचास हज़ार और सीटों का कोटा मांगा है, जिसके जरिए वो भारत से अपने से अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों को ले जा सके। आ, सरकार ने इस पर आपत्ति की। आपत्ति की दो वजह हैं। एक तो वजह यह कि एयर इंडिया आ, को का प्राइवेटाइजेशन हो गया और एयर इंडिया अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अमीरात कतर और जैसी जो प्रमुख एयरलाइंस हैं जिन्होंने एशिया का के बाज़ार पर बड़ा हिस्सा ले रखा है, उन्हें चुनौती देना चाहती है। ऐसी स्थिति में अगर ये कोटा बढ़ा दिया जाएगा तो अमीरात के पास अभी जितनी क्षमताएं हैं, जिस तरीके के एयरक्राफ्ट हैं और जितनी की कैपेसिटीज़ हैं, उस हिसाब से एयर इंडिया के बाज़ार में में बड़ा हिस्सा अमीरात के पास चला जाएगा। दूसरी चीज़ ऐसा भी माना जा रहा है कि आ, आ, सरकार जो ये समझौता हुआ था अमीरात के साथ एयर सर्विस एग्रीमेंट जो अब लगभग सात आठ साल पुराना समझौता है, इसकी समीक्षा करना चाहती है। मान रही है कि अमीरात के पास जो कोटा है उसमें कई कई खामियां हैं भारत की तरफ से, जिसमें कि अबू धाबी और शारजाह जैसे देशों का अलग कोटा है, अबू धाबी जैसे शहरों का, शारजाह का अलग कोटा है, दुबई के लिए अलग कोटा है, और इस हिसाब से अमीरात को भारतीय बाज़ार में कुछ ज़्यादा ही बड़ी हिस्सेदारी मिल चुकी है, जो कि छाछठ हज़ार सीटें काफ़ी बड़ा है और उसके बाद अब अमीरात पचास हज़ार सीटों को अलग से मांग रही है। भारत और अमीरात के बीच हाल में रिश्ते बेहतर हुए हैं। भारत ने अमीरात के साथ एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया है और शायद उसी बिना पर अमीरात भारतीय एविएशन मार्केट में एयर इंडिया के लॉन्च से पहले, एयर इंडिया की बड़ी तैयारियों से पहले अपना हिस्सा बढ़ाना चाहता है।
तो ये था हमारा आज का money central. उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। फिलहाल दीजिए इजाज़त, कल शाम को फिर सात बजे आएंगे money central की नई खेप लेकर, नया संस्करण लेकर। नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।